हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, हैप्पी जन्माष्टमी। ये जन्माष्टमी के दिन का vlog है और दिन की शुरुआत हो रही है। सुबह सुबह मंदिर में आ गई हूँ, मैंने नहा लिया है, मंदिर की सफाई सारी कर ली है, बट जो मैंने मालाएँ वगैरह धोई थी ना, मैं उन सबको लगा रही थी और फूल यहाँ वहाँ लगाने में लगी हुई थी। और पता नहीं कौन से एंगल से मेरे बेटे ने ये वीडियो जो है ना शूट किया है कि मैं इतनी मोटी लग रही हूँ साइड से, मैं इतनी मोटी हूँ नहीं। ये सूट बहुत लूज़ है, आगे से आप लोगों को दिख रहा होगा खुद ही, ये फंसा हुआ है घुटने में। तो यहाँ पर सारी पूजा पाठ की मैं तैयारी कर रही हूँ। दक्ष को मैंने व्लॉगिंग के लिए लगाया है क्योंकि इतने बार पूजा करते समय मैं उठ नहीं सकती हूँ कैमरे के एंगल्स चेंज करने के लिए। इसके बाद दक्ष अपनी पूजा जो है कर लेगा। तो यहाँ पर फटाफट से भगवान जी की आरती कर लेते हैं, दिया जला देते हैं, धूप जला देते हैं। उसके बाद जो है ना हम अपने लड्डू गोपाल जो है ना उनको भी तैयार करेंगे। बट उससे पहले मैं एक बार पूजा करके नीचे आ गई थी लड्डू गोपाल का सारा सामान लेने के लिए, उनके, अ, उनको नहलाने के लिए, जल लेने के लिए। और देखो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ ना कि मैं इतनी पतली हो गई हूँ। और ये कुर्ती मैंने पिछले साल ली थी, लूज़ ही ली थी, बट अभी कुछ ज़्यादा ही लूज़ आ रही है, आप लोगों को खुद ही दिख रहा होगा। उसके बाद मैं आ गई थी ऊपर अपने लड्डू गोपाल जी का श्रृंगार करने के लिए। मैंने सारी चीज़ें नहीं दिखाई क्योंकि फिर ना कुछ लोग कहते हैं आपने ऐसा किया, ऐसा नहीं करना चाहिए था। देखो मन में जिस तरीके की श्रद्धा हो ना प्रभु के प्रति, उस तरीके से आपको करना चाहिए, जितना आपको आता है वैसे करना चाहिए। इसलिए मैंने ज़्यादा चीज़ें नहीं दिखाई है इसमें। यहाँ पर हमारे लड्डू गोपाल तैयार हो चुके हैं, तो आप लोग भी देख लीजिए, दर्शन कर लीजिए और तब तक जयकारा लगाइए हाथी घोड़ा पाल की, जय कन्हैया लाल की। और ये देखिए मेरा कन्हैया, मेरा लड्डू गोपाल यहाँ पर रेडी है। इसके लिए जो मैं कल पटका लाई थी सर का, वो मैंने इसे पहना दिया है, तिलक मैंने इसे लगा दिया है, बांसुरी इसके हाथ में है और मोर पंख भी है। लग रहा है ना पूरा का पूरा कन्हैया। आप लोग बताना सच में मेरा बेटा कान्हा लग रहा है नहीं लग रहा है? मुझे तो इसके अंदर पूरा कान्हा का रूप दिखता है। वैसे ही चंचल है, शैतान है, नटखट है, बहुत ही प्यारा है, जैसे बिल्कुल कृष्ण भगवान थे अपने बाल रूप में। और इसको देखो ये किस तरीके की बांसुरी बजा रहा है। यहाँ पर आप लोगों ने मुझे तो देखा ही नहीं कि मैं भी तिलक लगा के यशोदा माँ बन चुकी थी या गोपी बन चुकी थी, कुछ भी कहिए, राधा नहीं बनी थी, गोपी या यशोदा माँ, मैं यशोदा माँ ही बनी थी। मैं दक्ष को बोल भी रही थी कि मैं यशोदा माँ बनी हूँ। उसके बाद हम लोगों को जाना था बाहर कुछ फ्रूट्स लेने के लिए। और हाँ, मैं आप लोगों को बता दूँ, आज दक्ष का व्रत है, पहला व्रत उसने लाइफ में जो पहला व्रत लिया है वो यही है जन्माष्टमी का। आज उसने फुल डे अपना फास्ट रखा है। तो फटाफट से हम लोग फ्रूट लेने जा रहे हैं, बट रास्ते में ना इतनी सारी झांकियाँ दिख रही थी, जगह जगह पे ना झांकियाँ ही झांकियाँ निकलने में लगी थी। बहुत अच्छा लग रहा था इन्हें देख के।
उसके बाद हम लोग पहुँच गए थे फ्रूट्स लेने के लिए, जहाँ से मैंने एप्पल लिए। एप्पल ना दो सौ रुपये किलो, एक सौ अस्सी रुपये किलो अलग अलग रेट वाले हैं। मैंने यहाँ पर दो सौ रुपये किलो वाले एप्पल लिए, पपीता लिया था और केले लिए थे दक्ष के लिए। उसके बाद मैं आ गई थी छत में, दोपहर का टाइम हो गया था, काफ़ी ज़्यादा धूप आई हुई थी, आप लोगों को खुद ही दिख रहा होगा। तो मैं छत में आई थी कपड़े उठाने के लिए, मैंने कपड़े धोए थे और मेरा तिलक जो है ना थोड़ा सा मिट गया। ये मैंने घर में खुद हाथों से लगाया है, किसी भी तरीके का सांचे का मैंने प्रयोग नहीं किया है। तो चादर वादर बहुत सारे कपड़े, और ना जब फेस्टिवल होता है तो सब लोग करते होंगे, मुझे नहीं पता, बट उस दिन ना मैं चादर ज़रूर, बेडशीट ज़रूर चेंज करती हूँ पूरे घर की, क्योंकि सही नहीं रहता, उसमें हम बैठते हैं, खाते हैं, बहुत सारी चीज़ें गिर जाती हैं, तो त्यौहार के दिन व्रत होता है तो मैं ये सारी चीज़ें चेंज कर लेती हूँ। उसके बाद मैं नीचे आ गई थी सारे के सारे कपड़े तय करके लगाने के लिए। इतनी धूप थी बट फिर भी ना कोई कोई कपड़े जो है ना अंदर से पॉकेट से गीले थे, तो उनको मैंने छोड़ दिया था कि उनको मैं बाहर फैला दूंगी। तो यहाँ पर इतने सारे कपड़े हो जाते हैं डेली के हम लोगों के, दक्ष के। मैं रात में सोते समय अलग पहनती हूँ, दक्ष भी अलग पहनता है, सुबह ट्यूशन अलग पहन के जाता है, तो बहुत कपड़े हो जाते हैं। करीबन रोज़ मेरी मशीन चलती है। जब से वॉशिंग मशीन आई है ना तब से हाथ से कपड़े धुलना जो है बंद हो गया है, जब से स्कूटी आई है तब से पैदल चलना बंद हो गया है। बस सारी आदतें ना हमारी ख़राब हो रही है, बट ऐसा होना नहीं चाहिए। अभी शाम हो गई है, शाम के साढ़े चार या चार बज रहे हैं करीबन, और मैं भोग बनाने लग गई हूँ। यहाँ पर मैंने रखी है चावल की खीर बनाने के लिए। सब लोग मखाने की खीर बनाते हैं, बट मैंने चावल की खीर बनाई है और थोड़ा सा आटा निकाला है, थोड़ा सूजी मिलाऊंगी, प्रसाद भूनूंगी। और यहाँ पर सिर्फ मैंने टमाटर और दो हरी मिर्च ली है और यहाँ पर आटा निकाल के रखा है पूरियों के लिए। आलू हमारे बॉयल हो रहे हैं, मैं बनाऊंगी आलू टमाटर की सब्जी। यहाँ पर देखो मैंने सूजी, आटा, घी और इसमें मैंने पंचमेवा, इलायची, सौंफ और बतासे मैं इसमें अभी डालूंगी लास्ट में, वरना चींटियाँ लग जाती है। तो ये प्रसाद ना मैंने भून के रख लिया है। हम जब छोटे थे ना जन्माष्टमी में हम लोग ना पुलिस लाइन में रहते थे, तो वहाँ की जो मंदिर थे ना वहाँ झांकी लगती थी, हम लोग देखने जाते थे। वहाँ का जो प्रसाद का टेस्ट है ना, आए है मैं आपको बता नहीं सकती हूँ, इतना अच्छा होता था ना वो टेस्ट मैं कभी नहीं भूल सकती। और मैं चाहे जितना भी कोशिश घर में बनाने की कर लूँ, वैसा प्रसाद मुझसे नहीं बनता। वो भी सिंपल आटा, सूजी और सौंफ और चीनी का ही होता था, बट मुझसे नहीं बनता। तो यहाँ पर मैंने सब्जी, खीर वगैरह सब बना के रख दी। इधर दूध है और इधर मैंने आटा गूंथ के रखा हुआ है, सारी चीज़ें तैयार है। यहाँ पर देखो ये मेरा लड्डू गोपाल बांसुरी लेके बस खड़ा है, बांसुरी दिन भर इसने बजाई है। अभी मैंने इसे एक मग दूध पिला दिया है शाम के समय, क्योंकि ये जा रहा है खेलने के लिए बाहर। खेलने नहीं, हमारे कॉलोनी में सामने छोटे बच्चों की ना आ, वो हो रही है दही हांडी, तो वो ना देखने जा रहा है। और यहाँ पर देखिए मैंने पूरी जो है भोग की थाली बना दी है। बहुत सारे लोग पंजीरी बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, बट अपनी जितनी इच्छा होना उतना ही बनाना चाहिए। और मैंने जल्दी से बना दिया था खाना, क्योंकि दक्ष का जो है ना आज व्रत था। और ये देखो यहाँ पर ना बांसुरी बजाने में लगा हुआ है अभी भी, और भोग हमने यहाँ पर रख दिया है। पूजा पाठ हमने सारी चीज़ें, सारी की सारी चीज़ें हमने कर ली है।
अभी नहीं, दूसरे दिन मॉर्निंग का vlog है जब मैं सुबह उठ के अपने लिए चाय बना रही हूँ। और यहाँ पर देखो मैंने सूखे आलू के गुटके जो हैं दक्ष के लिए बनाए हैं पूरियों के साथ। कल रात को भी उसने पूरी गाई तो उसने बोला मैं पूरी के साथ आलू के गुटके बनाना। मैंने बोला ठीक है, मैंने वो बना दिया है और मैं इसे छोड़ने नहीं जा रही हूँ, ये खुद जा रहा है। यहाँ पर अपना बैग वैग लेके ये रेडी हो गया। और सुबह सुबह एक ट्रेजेडी हो गई थी इसके साथ, इसका लोअर फट गया था, मैंने बड़ी मुश्किल से सिला, बहुत पुराना हो गया है। तो ये जो है स्कूल की तरफ को निकल गया था। आज इन लोगों का गेम्स वगैरह था स्कूल में, एक दिन होता है, एक डे होता है गेम वाला, तो आज वही था, तभी ट्रैक सूट पहन के जा रहा था। मैं अपने सारे काम कर लिए थे बट ना मेरी मशीन जो है कंप्लीट नहीं हुई थी, तो उसके बाद जैसी कंप्लीट हुई तो मैं छत में चली गई सारे कपड़े धोने के लिए। आज देखो मैंने ये वाली जो बेडशीट है ना, ये दूसरे रूम में बिछाई थी जिसको मैंने आज धोया है। कल मैंने दूसरी वाली बेड वाली धोई थी, ये दीवान बेड की वाली बेडशीट है जो मैंने धोई है। तो अभी धूप अच्छी आई हुई थी तो मैंने कहा सारे कपड़े जो है मैं फैला देती हूँ। बहुत ज़्यादा तेज़ भी धूप नहीं थी, बहुत हल्की भी नहीं थी, मतलब सही था। अभी मैं आप लोगों को मौसम दिखाऊंगी कैसा हो रहा है। ये देखो पहाड़ों में ऊपर को थोड़ा बादल लगे हुए हैं, लेकिन इधर को जो है सही है। कपड़े मेरे सारे के सारे सूख गए थे, ऐसे बहुत ज़्यादा वो नहीं था कि बारिश हो जाएगी करके, तो सही था। उसके बाद मैं नीचे आ गई तो मेरी पड़ोस वाली ने ना मुझे घर में लगा हुआ पपीता दिया। उन्होंने पपीते के पेड़ लगाए बहुत सारे, जो आप लोगों ने मेरे वीडियो में कई बार देखे होंगे। तो वहाँ पर पपीता पक गया था तो उन्होंने एक पपीता मुझे भी दिया। ये घर का उगा हुआ और बिना केमिकल वाला जो पपीता है, तो इसे भी मैं एक दो दिन और रखूँगी ताकि और ज़्यादा अच्छे से पक जाए। और बाहर देखो ये चिड़िया, आप बताना ये कौन सी चिड़िया है और ये आवाज़ निकाल रही है, मतलब कुछ बोल रही है, तो आप बताओ ये कौन सी चिड़िया है।